Welcome back to my channel. और आज हम बात करने वाले हैं batching plant के mixer में होने वाले जो डबल बैच की समस्या है। डबल बैच मतलब एक batch mixer में रहे और या कंक्रीट रहे, दूसरे बैच का उसी में डिस्चार्ज होना। उसके रीज़न के बारे में जानेंगे। उसके तीन रीज़न है और तीनों रीज़न मैं आपको बताऊंगा क्यों ऐसा हो सकता है, क्या तो इन तीनों रीज़न में से कोई एक कारण की वजह से डबल बैच होता है। तो कुछ लोग फ़ोन पे, कुछ लोग कमेंट्स के माध्यम से इसके बारे में पूछे थे, तो मैं सोचा इसके ऊपर मैं वीडियो बना के सभी लोगों को बता दूं। तो सबसे पहला जो होता है, जो बॉटम से स्किप जाता है, फर्स्ट मान लीजिए आपने कमांड किया, मटेरियल स्किप ने लिया, बॉटम से आया, mixer में डिस्चार्ज हो गया। डिस्चार्ज होने के बाद रिटर्न आया, फिर नेक्स्ट बैच का प्रोसेस स्टार्ट हो गया। और सेकेंड, अभी जो गेट अनलॉक या गेट नहीं खुला या किसी कारण से गेट होल्ड में है, नीचे फिर से एक बैच प्रिपेयर्ड हुआ, लेके जा रहा है और वेटिंग सेंसर ने नहीं रोका या नहीं काम किया या फेल हो गया, तो अब क्या होगा, वो सीधे डबल बैच हो गया। ये तो पहला रीज़न हो गया। अब इसके बाद और भी रीज़न, जो ये तो मशीनरी की फॉल्ट से होगा, बाकी जो और दो रीज़न है वो उसमें स्वयं भी इन्वॉल्व हो सकते हैं। तो जैसे कि पहला होता है, जो पहला तो हो गया, जिसके बाद दूसरा रीज़न जो होता है, जो स्किप का फर्स्ट बैच तो डला है, दूसरा बैच आ रहा है और mixer में जो पहला बैच गेट ओपन हुआ, मटेरियल गिरा, क्लोज हो गया। लेकिन जो गेट ओपन हुआ, क्लोज हुआ, लेकिन उसमें जो सूट पहले से चोक है या चोक हो गया, मटेरियल बच गया mixer में, अब इसके बाद वाला बैच वो भी गिर गया, यानी ओपन क्लोज गेट हो गया, प्रोसेस तो कंप्लीट हो गया। गेट एक बार ओपन होना, क्लोज होना, ऑटो का प्रोसेस कंप्लीट हो गया। तो जो गेट का प्रोसेस होता है ओपन और क्लोज का, जो mixer में मिक्सिंग टाइम पूरा होने के बाद गेट ओपन होगा, क्लोज होगा, उस बीच में मटेरियल या तो गिर जाए या तो ना गिरे, या गेट का जो प्रोसेस कंप्लीट हो गया उसके बाद तो नेक्स्ट बैच जो आ रहा है वो डिस्चार्ज होगा ही होगा। या तो गेट ओपन हो गया, क्लोज के टाइम फंस गया, नहीं क्लोज हो रहा है, तब तो बहुत चांस हो, चांस हंड्रेड परसेंट रहेगा कि डिस्चार्ज नहीं होगा, वेटिंग सेंसर पे रुकेगा। लेकिन जब क्लोज हो गया तो mixer में मटेरियल है तो भी डिस्चार्ज हो जाएगा। और ये हो गया दूसरा रीज़न जो इस प्रकार से डबल बैच हो जाएगा। तीसरा क्या होता है, मिक्सिंग सॉरी, जो तीसरा रीज़न होता है, जो batch by batch continue circular चल रहा है, लेकिन डिस्चार्ज टाइम कम रखे हैं, दस सेकेंड रखे हैं, मटेरियल पंद्रह सेकेंड में डिस्चार्ज होना, हर बैच में मटेरियल बच रहा है। तो एक टाइम ऐसा होगा कि ये भी एक batch point two five, point five इस तरह से बढ़ते बढ़ते माल बढ़ जाएगा, फिर उसके बाद जो बैच आएगा ट्रिप हो जाएगा। तो जो डबल बैच होता है तो वैसे कंडीशन में तुरंत लोड पड़ता है और बंद हो जाता है। इससे बचने के लिए क्या करना है, जैसे ही लगे कि नहीं हाँ mixer लोड ले रहा है तो मटेरियल डिस्चार्ज कर दें। तो यदि सूट जाम नहीं है तब तो डिस्चार्ज हो जाएगा, तो बड़े ट्रिप होने से मतलब ज़्यादा मटेरियल रुकने से बच जाएंगे। यदि फिर नहीं तो मैनुअल कुछ खाली करना पड़ेगा, उसके बाद ही mixer घूमेगा। यदि एग्जैक्ट दो चार पाँच मिनट के अंदर उसको या दस मिनट में पानी डाल के घूम जाता है तो पहला कोशिश यही करें कि उसे किसी तरह से घुमा दें, गिरा दें मटेरियल, क्योंकि उसको आगे ड्राई मिक्स डाल के उसको कंट्रोल करना आसान रहेगा, बट ज़्यादा टाइम लगेगा तो बहुत ज़्यादा problem हो जाता है। तो इस प्रकार से जो mixer में problem आते हैं, जो डबल बैच होते हैं, तो उनके तीन कारण हैं। मैं तीनों कारण बता दिया जो ज़्यादातर problem में आते हैं। तो इस प्रकार से जो इसकी problem है वो आपको समझ में आई होगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। धन्यवाद।